नमस्कार, आप देख रहे हैं SMZ NEWS INDIA। मैं हूं जनार्दन शर्मा। मैं आज़ाद हूं, आप भी आज़ाद हैं। भारत देश में रहने वाला हर एक नागरिक आज़ाद है। हम अपनी आज़ादी का जश्न मनाते हैं, हम अपनी आज़ादी पर चर्चा करते हैं और अगर प्रशासन में बैठा कोई अधिकारी हमारी आज़ादी के साथ खिलवाड़ करे या हमारी आज़ादी को छीनने की कोशिश करे तो हम उन्हें बाबा साहब द्वारा बनाए गए संविधान का चेतना कराते हैं या बाबा साहब अंबेडकर द्वारा बनाए गए संविधान के आर्टिकल 19 के बारे में बताते हैं और कहते हैं कि आप हमारी आज़ादी नहीं छीन सकते, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को बाबा साहब अंबेडकर ने हमारी आज़ादी को संविधान के माध्यम से हमको दे दिया है। हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं और भारत देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र या लोकतांत्रिक देश की सबसे मजबूत कड़ी है चुनाव। तो आज हम चुनाव के बारे में बात करेंगे, चुनाव के बारे में चर्चा करेंगे। और चुनाव की बात करें तो हर साल चुनाव होते हैं, कभी कॉरपोरेशन के, कभी विधानसभा के, कभी लोकसभा के चुनाव तो होते रहते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम आपको सबसे महत्वपूर्ण चुनाव के बारे में बताएंगे। सबसे महत्वपूर्ण चुनाव थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन के, जब भारत देश आज़ाद हुआ था, जब भारत देश आर्थिक तंगी थी, या यूं कहें कि भारत देश में आर्थिक तंगी थी, तमाम तरह की समस्याएं भारत देश में थी। और जब अंग्रेजों ने पूरी तरीके से भारत को लूट कर खाली कर दिया था या बिल्कुल भारत देश को ख़त्म कर दिया था, उस समय पहले चुनाव कैसे कराए गए, इस वीडियो में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आज़ादी के बारे में जानना चाहिए। आज़ादी के लिए भी हमारे भारत देश में जो हमारे क्रांतिकारी थे, जो महात्मा गांधी जो थे, जो नेहरू थे, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जो भगत सिंह थे, जो तमाम तरह के क्रांतिकारी थे, जिन्होंने तरह तरह के मूवमेंट चलाकर और वर्ल्ड वार टू हुआ, जिसके बाद अंग्रेजों ने भारत देश को खाली किया, ये यूं कहें कि हमें आज़ादी दी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। उसके बाद हमारे भारत देश में संविधान बनाया गया जो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। और भारत देश में संविधान के लागू होने के बाद नेहरू को इस बात की बहुत जल्दी थी कि जल्दी से जल्दी चुनाव कराया जाए। एक बात मैं आपको यहीं पर बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान कब आज़ाद हुआ? 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान आज़ाद हुआ, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पाकिस्तान में पहले चुनाव 1970 में हुए। जी हाँ, ये आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, पहले चुनाव पाकिस्तान में 1970 में हुए और भारत में उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। तो देखिए कितना डिफरेंस है। ये तो रही पहली बात। भारत देश आज़ाद हो चुका है, संविधान भी बन गया है।
नेहरू जो भारत देश को सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश बनाना चाहता था, उन्होंने कहा कि भाई जल्दी से जल्दी भारत देश में चुनाव करवाए जाएँ, जिससे भारत देश में भारत देश जो है वो सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश के रूप में निखर कर सामने आ सके, क्योंकि हमारा संविधान दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे बेहतरीन संविधान के रूप में देखा जाता है, जिसको इंटरनेशनल संस्थाएँ भी सबसे बड़ा संविधान कहती हैं। तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन के चुनाव से पहले उन्नीस सौ इक्यावन में ही जो पहले हमारे इलेक्शन कमीशन के मुखिया थे, उनका नाम था सुकुमार सेन। नेहरू ने उन्हें बुलाया और कहा कि भाई चुनाव कराने हैं, तो भाई चुनाव कराने थे और कैसे कराया जाए, सारी जिम्मेवारी थी सुकुमार सेन पर। उनके ऊपर जिम्मेवारी थी कि पहले चुनाव शांतिपूर्वक कराओ और बेहतरीन तरीके से कराओ। तो उन्होंने पहले सबसे तो पूरे भारत देश को देखा और उसके बाद उन्होंने नेहरू को बताया कि भाई हमारे भारत देश में सबसे बड़ी समस्या जो है वो अनपढ़ता है, लोगों में शिक्षा की कमी है और भारत देश में सिर्फ चौदह परसेंट लोग हैं जिनमें शिक्षा है या जिन जो शिक्षा से संपूर्ण है, जो वोट देने के काबिल हैं। तो उसके बाद फिर ऐसी बात हुई, ऐसी चर्चा हुई, तो नेहरू के कैबिनेट में लोगों से बात हुई, चर्चा हुई और कहा गया कि भाई पहले ऐसी बात हुई नेहरू के कैबिनेट में कि हम चौदह परसेंट लोगों को ही जो है वो वोट देने का अधिकार दें, लेकिन नेहरू ने कहा नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। भारत देश को हमने सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश बनाने का सपना देखा है तो इसे पूरा भी करना चाहिए और इसे पूरा करने के लिए हमें भारत देश के पैंतीस छत्तीस करोड़ नागरिकों को वोट देने का अधिकार देना होगा। तो नेहरू ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा कि चौदह परसेंट लोगों को वोट देने का अधिकार होगा, सभी को वोट देने का अधिकार होगा। तो फिर सुकुमार सेन बोले ठीक है। फिर कैबिनेट की बैठक हुई, सुकुमार सेन ने एक एडवाइस दिया, जिस एडवाइस में कहा गया कि हम चुनाव चिन्ह करेंगे जिससे भारत देश के सभी नागरिकों को वोट देने का अधिकार दिया जाए। तो उस समय से लोगों की अनपढ़ता को देखते हुए भारत देश में शिक्षक लोगों की बहुत कमी थी, पढ़े लिखे लोगों की बहुत कमी थी, जिसके कारण चुनाव चिन्ह निकाले गए। उसके बाद शुरुआती दिनों में जो थिएटर्स थे जिसमें फिल्में दिखाई जाती थी, उन्नीस सौ इक्यावन में उन्हें लगभग तीन हजार थिएटर को बुक किया गया। हर जगह पर वहां पर लोकतंत्र के बारे में बताया गया, वहां पर लोगों की फ्री में एंट्री होती थी, लोकतंत्र के बारे में बताया जाता था, चुनाव के बारे में बताया जाता था और बताया जाता था कि किस तरीके से आपको वोटिंग करनी है जिससे आपका सरकार बनेगी, आपकी सरकार बनेगी। तो तमाम तरह की ऐसी चीज़ें हुई। उसके बाद इलेक्शन कमीशन के मुखिया जो थे सुकुमार सेन, उनकी टीम बनाई गई, उन्होंने टीम का आयोजन किया जिन्होंने पूरे भारत देश में गांव-गांव घूमकर लोगों को बताया कि आपको वोट देना पड़ेगा, अब हम देश आज़ाद हो चुके हैं, हमा-, हमारा देश जो है आज़ाद हो चुका है।
उसके बाद दूसरी समस्या ये आई कि उस समय भारत देश में कोई भी महिला अपना नाम नहीं बताती थी, वो कहती थी फलाने की बेटी हूँ, धमाके की बेटी हूँ, मेरा नाम ये है वो है, तो तमाम तरह की ऐसी चीज़ें आती थी। लेकिन फिर भी सुकुमार सेन ने अपनी विवेकता से, अपनी समृद्धता से इसको पूरा किया और फिर बाद में ये कहा गया कि लगभग पंद्रह करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो वोट देने के अधिकार जिन पे है, या यूँ कहें कि वोट देने का अधिकार इन लोगों के पास है, इतने लोग जो हैं 21 साल से ऊपर है। शुरुआत में ये रखा गया है कि 21 साल से अगर आप ऊपर हैं तो आप वोट दे सकते हैं। उसके बाद 21 साल से ऊपर वोट देने के लिए लोगों को जागरूक किया गया। उसके बाद तमाम तरह की ऐसी चीज़ें हुई। उसके बाद हमारे देश में पहले चुनाव हुए और अड़सठ फेसों में हमारे देश के पहले चुनाव हुए लोकसभा विधानसभा के, जहां पर हर जगह पर कांग्रेस का जो है वर्चस्व देखने को मिला। 404 सीटें जो है कांग्रेस ने जीती, उसके बाद 16 सीटें जो है वो लेफ्ट ने जीती और जो हिंदू संगठन थे या जो हिंदू महासभा थे उन्होंने दो-दो सीटें जीती। तो इस तरीके से पहले चुनाव हुए और पहले पहले चुनाव के जो रिजल्ट थे उसमें कांग्रेस की महाजीत रही। 404 सीटों के साथ कांग्रेस ने अपना वर्चस्व दिखाया। तो पहला चुनाव ये है, पहले चुनाव के बारे में हमने आपको इंपॉर्टेंट जानकारियां दी, महत्वपूर्ण जानकारियां दी। आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप लोग अपना सुझाव कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमें दे सकते हैं। तो फिलहाल आप लोग S M Z news India के साथ बने रहें। मैं जनार्दन शर्मा आपको ऐसी खबरें, ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारियां आपको बताता रहूँगा। शुक्रिया।